नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में चिकित्सा विभाग नर्सिंग और पैरामेडिकल भर्ती 2023 के बारे में बात करने वाले हैं। आज के समाचार पत्र में जानकारी प्रकाशित की गई है, राजस्थान पत्रिका की खबर है। और प्रदेश में एक साल से फुटबॉल बने बेरोजगार, कभी सत्यापन तो कभी आचार संहिता ने अटकाई नौकरी। ये चिकित्सा विभाग की उन आठ भर्तियों के हालात हैं जो पिछले एक साल से लगातार फुटबॉल बनी हुई हैं भर्तियां, लगातार विभिन्नताएं आ रही हैं, वेरिएशंस इतने आए हैं, कोर्ट कचहरी की इतनी चीज़ें हुई हैं कि अब तक जो सिफू है भर्ती एजेंसी वो इन भर्तियों का निपटारा नहीं कर सका है। चिकित्सा कैडर की भर्तियां अब कब तक क्या हो सकता है उस पर भी बात करने वाले हैं, लेकिन पहले खबर देखिएगा। और सबसे पहले मैं बताऊं दोस्तों, ये सीकर जो राजस्थान का एक ज़िला है उसकी खबर है, सीकर राजस्थान पत्रिका की खबर है। ठीक है, आप चाहेंगे तो ये खबर आप लोगों को इंस्टाग्राम पर भी पोस्ट के रूप में मिल जाएगी और टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी। सबसे पहले पत्रिका का धन्यवाद कि उन्होंने बेरोजगार युवाओं की इस खबर को प्रमुखता से उठाया है। और एक साल से चिकित्सा विभाग की जो भर्तियां हैं वो लगातार कोई ना कोई कारण से विलंब होती रही है। एक ऐसी मात्र भर्ती जिसमें दो दो आचार संहिता, अक्टूबर के महीने में राजस्थान चुनाव की जो आचार संहिता है वो लागू हुई और 16 मार्च के दिन से जो है जो लोकसभा चुनाव 2024 है उनकी आचार संहिता। तो ये चिकित्सा विभाग का दावा है कि बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों का सत्यापन का काम है लगभग पूरा, और वो लगभग पूरा कर भी लिया गया है। तो यहाँ पर देखिए, चिकित्सा विभाग की आठ कैडर की भर्तियों में चयनित बेरोजगार नौकरी के लिए फुटबॉल बने हुए हैं। कभी दस्तावेज सत्यापन तो कभी अनुभव प्रमाण पत्र। तो अब आचार संहिता ने बेरोजगार युवाओं की खुशियां दूर कर दी हैं। इन भर्तियों को आगे बढ़ाने में सीफू की धीमी चाल की वजह से प्रदेश के बेरोजगारों में चिकित्सा विभाग के खिलाफ काफ़ी आक्रोश है। बेरोजगारों का कहना है कि यदि चिकित्सा विभाग की ओर से भर्तियों को तेजी से आगे बढ़ाया होता तो अब तक सभी कैडर के चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिल गई होती। उधर चिकित्सा विभाग के अधिकारियों का दावा है कि बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों को सत्यापन का काम लगभग पूरा कर लिया है। सूत्रों के अनुसार प्रदेश में दो चरणों का मतदान पूरा होने के बाद इन भर्तियों को और रफ्तार मिलने की आस है। अब दोस्तों, लगातार ये जो बेरोजगार अभ्यर्थी हैं या इन नर्सिंग और पैरामेडिकल भर्तियों में जो चयनित अभ्यर्थी हैं, उन्होंने भी अपने अपने जो दर्द है, पीड़ा है, उसको बयान किया है। सबसे पहले आप लोग देखिए, राजकुमार रार कह रहे हैं कि पिछले एक साल से इंतजार कर रहे हैं, उसके बाद भी सीफू ने बेरोजगारों को खुशियां नहीं दी हैं। सरकार इस मामले में निर्वाचन विभाग से अनुमति लेकर अगले महीने तक नियुक्ति देने का काम करे। कल्पना गरवा नाम की अभ्यर्थी का कहना है कि सत्यापन के नाम पर बेरोजगार युवाओं की खुशियाँ अटकाई जा रही हैं। जब अन्य भर्तियों का परिणाम समय पर जारी कर नियुक्ति दी जा रही है तो नर्सिंग भर्तियों को क्यों अटकाया जा रहा है? अन्य भर्तियों की तरह चिकित्सा विभाग की भर्ती भी सही समय पर होनी चाहिए। सुनील नाम के जो अभ्यर्थी हैं, जो कोटा से आते हैं, इनका कहना है कि चिकित्सा मंत्री के आश्वासन के बाद आंदोलन खत्म किया गया था। इस दौरान लग रहा था कि आचार संहिता से पहले परिणाम आ जाएगा, लेकिन अब फिर से सत्यापन के जरिए देरी की जा रही है। अब युवा इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। आचार संहिता के दौरान सीफू को जल्द से जल्द जो है सत्यापन कराना चाहिए, इससे आचार संहिता हटते ही नियुक्ति मिल सकेगी। ओम प्रकाश महिला का कहना है कि कर्मचारियों के लंबे समय से पद रिक्त हैं और प्रक्रियाधीन भर्तियों को पूरा कराया जाना चाहिए और पंद्रह हज़ार जो भर्तियाँ हैं और की जाएँ, ठीक है, ताकि और भी अभ्यर्थियों का भला हो सके। नीतू चौधरी जो है एन प्रदेश अध्यक्ष है एनएम की, तो इनका कहना है कि अनुभव प्रमाण पत्रों के सत्यापन में कई तरह की लापरवाही सामने आ रही है। सत्यापन में नियुक्त कई कर्मचारियों की ओर से सभी दस्तावेज एक साथ नहीं दिए जा रहे हैं, इस वजह से कई अभ्यर्थियों का सत्यापन अटक अटक रहा है। चिकित्सा निदेशालय को ऐसे लापरवाह कर्मियों के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। तो नीतू चौधरी का कहना है कि भाई जो अनुभव पुनर्सत्यापन है वो यहाँ पर किए जा रहे हैं तो उसमें गलतियाँ की जा रही हैं कर्मचारियों के द्वारा, यानी कि जैसे जो चीज़ें मांगी जा रही हैं अनुभव पुनर्सत्यापन में, उनमें एक चीज़ की कमी रख दी जाती है, फिर उसको लेने के लिए जोधपुर भागो, अगर नागौर सीएमएचओ ने रख लिया तो वो फिर वहाँ जाते हैं। इस तरीके से अनीता प्रजापत का कहना है कि भर्तियों की विज्ञप्ति जारी करते समय टाइम फ्रेम होना चाहिए जिससे बेरोजगार युवाओं को जो नौकरी का सपना टूटे नहीं। ठीक है, इनकी बात लगभग मैं सहमत हूँ। सबसे बेहतरीन बात कही है कि एक टाइम फ्रेम जो है निश्चित होना चाहिए, लेकिन टाइम फ्रेम निश्चित इसलिए नहीं हो पाता साथियों कि जो कोर्ट कचहरी होती है, अब आप लोग देखिए अनुभव पुनर्सत्यापन का जो रोला है कब से पैदा हुआ। अगर अक्टूबर में आचार संहिता के दौरान परमिशन लेके नियुक्ति देने का काम किया जाता ना, तो अक्टूबर के महीने में ही ये चीज़ें हो सकती थी। उस टाइम पे अनुभव पुनर्सत्यापन नाम की कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन अनुभव पुनर्सत्यापन का आदेश आया 16 नवंबर 2023 को, जब कोर्ट में याचिकाएँ लगाई गई थी तब कोर्ट ने निर्णय दिया, 22 को उसका फाइनल डिसीजन आया। तो कोर्ट की वजह से ये अनुभव पुनर्सत्यापन आया, और अगर उस टाइम पे काम किया जाता तो आज ये स्थिति देखने को नहीं मिलती। पुष्पा चौधरी जी बता रही हैं कि भाई बेरोजगारों के आंदोलन के समय समय तरह तरह के दावे किए गए, इसके बाद आंदोलन समाप्त होते ही भर्ती एजेंसी की रफ्तार धीमी हो गई। यदि भर्ती एजेंसी तेजी दिखाती तो आचार संहिता से पहले बेरोजगारों को नौकरियां मिल सकती थी, खुशियां मिल सकती थी। हमारे जो छोटे भाई हैं सियाराम डोडवाड़ी, ये कह रहे हैं कि यदि चुनाव होने के बाद भी सीफू कामकाज में रफ्तार नहीं दिखाता तो बेरोजगार आंदोलन की राह पकड़ने को मजबूर होंगे। कार्मिक विभाग और चिकित्सा निदेशालय को सीफू की भर्तियों को सही तरीके से मॉनिटरिंग करनी होगी, जिससे बेरोजगारों के नौकरी का सपना पूरा हो सके। तो ये वो लोग हैं जो इन नर्सिंग भर्तियों में चयनित हैं, चाहे एएनएम में हो चाहे नर्सिंग ऑफिसर में हो। तो इनका ये कहना है कि सबने यही बात कही है। ओवरऑल अगर इस खबर को विश्लेषित करें तो सबने यही बात कही कि जल्दी मिलनी चाहिए, समय पर नौकरी मिले, युवाओं को खुशियाँ मिले। ये सबका एक तरीके से इनका वचन है, बयान है कि जल्द से जल्द नियुक्ति मिले। अभी साथियों देखो, ये जो खबर है ये राजस्थान पत्रिका ने उठाई है और इसमें तमाम जो ये भी लोग हैं जिन्होंने इस भर्ती को लेकर के अपना स्टेटमेंट दर्ज कराया है, इन सबको भी धन्यवाद। लेकिन दोस्तों फिलहाल जो है अनुभव पुनर्सत्यापन सबसे बड़ी टेढ़ी खीर है। अनुभव पुनर्सत्यापन में ही समय लग रहा है। बाकी जो आप लोगों का बाहरी राज्यों के डिग्री डिप्लोमा थे वो लगभग जांच लिए गए हैं और उनको कर लिया जाएगा कंप्लीट बहुत जल्द। लेकिन अनुभव पुनर्सत्यापन अभी एएनएम्स के बाकी हैं, उसके बाद नर्सिंग ऑफिसर के बाकी हैं, तो ये जो समय लगेगा इनमें लगेगा। क्योंकि दोस्तों अनुभव पुनर्सत्यापन इसलिए किए जा रहे हैं, कोर्ट का आदेश था कि कोर्ट ने कहा था भाई सबके एक बार चेक करो और जो गलत मिले उसको हटा दो, तो इस वजह से अनुभव पुनर्सत्यापन में देरी लग रही है। अब दोस्तों अगर देखिए अभी एएनएम्स का आना बाकी है, संभवतः एक दो तीन दिन के अंदर एएनएम्स का लेटर आ जाए और वो लेटर आए और उसमें देखा जाएगा कि एएनएम्स का ये लोग कब तक करना चाह रहे हैं, क्या पूरे अप्रैल के दौरान एएनएम का कर लिया जाएगा या फिर मई के भी कुछ दिन लिए जाएंगे। उसके बाद फिर नर्सिंग ऑफिसर का आएगा। अब नर्सिंग ऑफिसर में कितना समय लिया जाएगा दोस्तों, कुल मिलाकर के मेरा तो ये मानना है अभी अप्रैल की सात आठ तारीख हुई है, दस मान लो, मान लो आप यार इसे, ठीक है ना, दस अप्रैल मान लो, अप्रैल के बीस दिन आप, मई के तीस दिन और जून के तीस दिन, अस्सी दिन, ठीक है, ओवरऑल अस्सी दिन। अब अस्सी दिन जो हैं उनमें अगर इन्होंने पूरे मई और जून में अगर नर्सिंग ऑफिसर के कर लिए, एएनएम्स के कर लिए, तो दोस्तों आप उम्मीद कर सकेंगे कि आप लोगों को उसके अगले कुछ दिनों के अंदर नौकरी मिल सकेगी, ठीक है। अभी परिवेदना का काम चल रहा है, लगातार ये लोग कर रहे हैं, परिवेदना भी कंप्लीट लगभग कर ली होंगी, लेकिन इन सत्तर अस्सी दिनों के अंदर या तो पहले किया जाए इस काम को, ठीक है, चार जून को जब आचार संहिता हटे तो उससे पहले नर्सिंग ऑफिसर और एएनएम्स के अनुभव पुनर्सत्यापन होने चाहिए। और अगर इन्होंने आचार संहिता संहिता में अनुभव पुनर्सत्यापन कर लिया तो नौकरी आप लोगों को जल्द मिल जाएगी। और भाई अगर अनुभव पुनर्सत्यापन ही जून जुलाई तक चले गए तो फिर आपको ये लगता है कि दोस्तों फिर टेढ़ी खीर हो जाएगी, फिर और एक दो दो महीने हैं वो लग सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल जल्दबाजी होगी कुछ भी कहना, ठीक है साथियों। जिन भर्तियों के अनुभव पुनर्सत्यापन कंप्लीट हैं उन जैसे लैब टेक्नीशियन का या फिर रेडियोग्राफर का, तो इनके लिए जो दोस्तों अपडेट यही है कि इनका पहले नियुक्ति हो जाएगा, ठीक है। जिनके अनुभव पुनर्सत्यापन हो गए तो उनका पहले नियुक्ति हो जाएगा। अभी एएनएम्स का होना बाकी है, नर्सिंग ऑफिसर के होंगे, तो इनमें टाइम नहीं लगना चाहिए। अगर इसमें समय लगा नर्सिंग ऑफिसर और एएनएम के पुनर्सत्यापन में तो नौकरी का समय भी आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा। जितने जल्दी होंगे अनुभव पुनर्सत्यापन उतनी जल्दी नौकरी मिलेगी, जितना देरी से हुए उतनी देरी से ही नौकरी मिलने वाली है। अब ये है कि आचार संहिता आंदोलन भी नहीं किया जा सकता, ठीक है ना, कुछ भी नहीं कर सकते आप, सरकार के खिलाफ या समर्थन में कुछ भी पोस्ट नहीं कर सकते, तो ये बड़ी बात है। तो दुआई कर सकते हो आप लोग कि भाई जल्द से जल्द जो है ये अनुभव पुनर्सत्यापन हो और नौकरी आप लोगों को मिल सके। कुल मिलाकर के अभी अप्रैल, मई और जून में कुछ मुझे लगता नहीं कि होगा। अनुभव पुनर्सत्यापन इन दौरान कर लिए इन्होंने आचार संहिता के दौरान दौरान तो ये मान के चलो जुलाई अगस्त तक मिल सकती है। अगर अनुभव पुनर्सत्यापन और आगे चले गए तो जितना आगे जाएंगे उस पर एक डेढ़ महीना ऐड कर लीजिए, ठीक है। मान लो अनुभव पुनर्सत्यापन जून अंत तक हुए तो जून अंत के बाद आप लोग एक डेढ़ महीना और जोड़ लीजिए पोस्टिंग आने में, क्योंकि फाइनल लिस्ट आएगी फिर पोस्टिंग पहले से दिए जाएंगे, तो एक डेढ़ महीने का समय और जोड़ लीजिए। जिस दिन पुनर्सत्यापन खत्म हो रहे हैं, लिस्ट आने के बाद भी आप लोग ये मान के चलिए नौकरी में 20 से 25 दिन का समय लगा देंगे, ठीक है। तो अभी बेटी बाप के घर ही है, अभी काफ़ी काम बाकी है। अनुभव पुनर्सत्यापन जितना जल्द होंगे उतना जल्द आप लोगों को खुशियाँ मिलेंगी। बाकी चुनाव खत्म होने के बाद पता चलेगा कि रफ्तार आखिर क्या रहने वाली है। और अभी एएनएम का लेटर आता है उससे भी पता चलेगा कि एएनएम्स के कितने दिनों के अंदर ये लोग अनुभव पुनर्सत्यापन करना चाह रहे हैं, ठीक है। अगर भाई एएनएम के ही मान लो अप्रैल में शेड्यूल डाल दिया अभी और फिर उस एएनएम के अनुभवी में ही इन्होंने 40-50 दिन लगा दिए, तो फिर नर्सिंग ऑफिसर में तो आप लोग अंदाज़ा लगा लेना कितने दिनों में करने वाले हैं। तो एएनएम का जो लेटर है वो आएगा, उससे पता चल जाएगा अंदाज़ा कि हाँ ये कितने दिनों के अंदर करना चाह रहे हैं। दूसरी बात, यहाँ पर जो सी एम एच ओज हैं या फिर जो प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज हैं या पी एम ओ हैं या जो अधीक्षक हैं संलग्न चिकित्सालय समूह के, इनके जो बाबू हैं लोग हैं या फिर इनके जो अधिकारी कर्मचारी हैं, ये भी गलतियां कर रहे हैं, ठीक है। पहले अनुभव पुनर्सत्यापन बना दिया अनुभव, अब जब दोबारा बना रहे हैं तो इनकी कोई की पीएफ फाइल गायब है, कोई की कुछ फाइल गायब है, कोई का कोई सा पेज गायब है। जब वहाँ पर जाते हैं सिफू में तो सिफू एक एक चीज़ को बारीकी से देख रहा है। अब वहाँ पर नहीं मिलता किसी का भी एक डॉक्यूमेंट तो उसे ही लेने के लिए वापस भेज दिया जा रहा है। इसमें समय काफ़ी खपाया जा रहा है। दोस्तों कुल मिलाकर के बात है, अभी होना जाना कुछ है नहीं। फिलहाल आप इस खबर को देख सकते हैं और इस खबर को शेयर भी कीजिए इस वीडियो को, और साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों यूट्यूब पर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें आप लोग, ठीक है, ताकि आप लोगों को हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ बेहतर ही होगा सब कुछ आप लोगों के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में साथियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।